बागपत से है, जहां बागपत में अल्पसंख्यक शिक्षण संस्था फिर आरोपों के घेरे में खड़े हो गए। कालातीत प्रबंध समिति के कोषाध्यक्ष एवं आजीवन सदस्यों का कहना है कि शिक्षा संस्था में नियुक्ति के नाम पर करोड़ों रुपए की धांधली चल रही है। दरअसल ये पूरा विवाद बड़ौत की अल्पसंख्यक शिक्षण संस्था दिगंबर जैन महाविद्यालय में नियुक्तियों को लेकर चल रहा है। आपको बता दें कि पूर्व में साक्षात्कार से पहले ही सेटिंग वाले अभ्यर्थियों की एक सूची सोशल मीडिया पर वायरल हो गई थी। इस सब के अलावा महाविद्यालय के प्राचार्य पर भी गंभीर आरोप लगाए जा रहे हैं। ये सारा प्रकरण उत्तर प्रदेश के सचिव के दरबार जा पहुंचा, जिसके बाद सभी नियुक्तियों पर रोक लगा दी गई है। साथ ही ये भी बताया जा रहा है कि पूरे मामले पर उक्त प्रकरण में सचिव द्वारा 22 जनवरी को संबंधित पक्षों को पेश होने का आदेश दिया गया है और इस बीच हुई कोई भी नियुक्ति अवैध कहलाएगी। आइए आपको दिखाते हैं कि तत्कालीन कोषाध्यक्ष सुनील जैन का जनपद के बड़ौत नगर की अल्पसंख्यक शिक्षण संस्था दिगंबर जैन महाविद्यालय के मामले को लेकर क्या कहना है। बागपत से हमारे संवाददाता सुनील अग्रवाल की रिपोर्ट।
आपका नाम जानना चाहूँगा।
सुनील कुमार जैन।
सुनील जी, आज प्रेस वार्ता की जा रही है। किन मुद्दों के लिए प्रेस वार्ता की जा रही है?
ये दिगंबर जैन डिग्री कॉलेज, जो दिगंबर जैन हमारा डिग्री कॉलेज है, उसमें जो न्यू नियुक्ति के लिए इन्होंने इंटरव्यू लेटर इशू किए हैं, उसके संबंध में मैं करना चाहता हूँ। क्योंकि ये इंटरव्यू लेटर पहले भी निकले थे दस बारह साल पहले, उन्हीं को ये दोबारा रिन्यू करना चाहते हैं, तो जो कि गलत है।
किस वजह से गलती की जा रही है?
जब हम हमने जो है हाई कोर्ट के ऑर्डर किए थे, हाई कोर्ट में मुख्य सचिव ने हमको बाईस तारीख में बुलाया है। बाईस तारीख में जब तक उनकी रिपोर्ट इसमें नहीं लग जाने की, उसके बाद ये इंटरव्यू लेटर कर सकते हैं, इससे पहले ये इंटरव्यू लेटर नहीं कर सकते।